आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, here question is given in a certain code awards scheme quality business is coded as RPYZ KOZN. Business economy country summits is coded as FMRQ KO RK. Agriculture ground curriculum quality scheme is coded as NCZNRPRXUN. Summits curriculum country is coded as RQNCFM. यहाँ पर जो सेंटेंस लिखे हुए हैं उनको राइट करते हैं। Awards schemes quality business. Code है R P Y Z K O Z N. Sentence two को राइट करते हैं। Business economy country summits coded as F M R Q K O R K. Third sentence है agriculture ground curriculum quality schemes is coded as N C Z N R P R X U N. Sentence four है summits curriculum country is coded as R Q N C F M. Codes find out कर रहे हैं किस वर्ड के लिए कौन सा कोड यूज किया गया है। बिजनेस सेंटेंस वन में भी राइट किया गया है, सेंटेंस टू में भी राइट है। इन दोनों में कॉमन कोड अगर देखें के ओ है। बिजनेस के लिए जो कोड है वो के ओ है। नेक्स्ट सेंटेंस वन और थ्री में स्कीम क्वालिटी कॉमन है, स्कीम क्वालिटी, ये दोनों ही वर्ड कॉमन है। इनमें जो कोड कॉमन है वो आरपी और जेड एन है, मतलब क्वालिटी और स्कीम के लिए जो कोड है वो या तो आरपी है या फिर जेड एन है। यहाँ पर रिमेनिंग अवार्ड है, अवार्ड के लिए जो कोड यूज हो रहा है वो वाई जेड है। सेंटेंस टू और फोर में country सबमिट कॉमन है, country सबमिट, और यहाँ पर जो कॉमन कोड है वो आर क्यू एफ एम है, मतलब कंट्री या फिर सबमिट के लिए जो कोड यूज किया गया है या तो एफ एम है या फिर आर क्यू है। यहाँ पर रिमेनिंग है इकोनॉमी, इकोनॉमी के लिए जो कोड यूज किया गया है वो आर के है। सेंटेंस थ्री और फोर में करिकुलम कॉमन है, इन दोनों में कॉमन कोड अगर देखें तो एन सी है। करिकुलम के लिए जो कोड यूज किया जा रहा है वो एन सी है। रिमेनिंग है एग्रीकल्चर ग्राउंड, इसके लिए जो कोड यूज होगा या तो आर एक्स होगा या फिर यू एन होगा। इस तरीके से यहाँ पे हमें कोड ऑब्टेन हो रहा है। देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा What will be the code for country? Country के लिए कोड बताना है। यहाँ पर कंट्री के लिए कोड या तो एफ एम होगा या फिर आर क्यू होगा। So here option D either F M और R Q will be the right answer. Hope you like this video. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।